और इस वक्त की एक बहुत बड़ी खबर आपको बता दे मालदीव को लेकर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के लक्षदीव की तस्वीरों पर मालदीव के मंत्री के टिपणी के मामने में भारतिय विदेश मंत्राले ने कड़ी नराजगी जाहिर की है उचायों के तरफ से ये मुद्धा उठाये गया है आपको ये बता दे के पिछले दिनों प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की लक्षदीव की जो तस्वीरे सामने आई थी उस पर मालदीव के मंत्री ने आपक्ती जनक टिपणी की थी और इसे लेकर मालदीव के मंत्री अब अपने ही देश में लगातार घिरने लगे हैं ये बगट बड़ी ख़बर इस वक्त की हम आपको बता रहे हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के लक्षदीव की तस्वीरों पर मालदीव के मंत्री की टिपणी के मामले में अब भा बाद इस तरीके की टिपणी आना और अब भारते वुदेश मंत्राले की तरफ से भी कड़ी नराजगी जाहिर कर दी गई है। महिला मंत्री ने भारत सरकार वारत के इन टापों को इन सुंदर द्वीपों को और प्रधान मंत्री के ट्वीट पर जो गंदी प्रतिक्रिया दे थी उसके उपर से भी मालदीव सरकार ने अपने कदम वापस खीच लिया है। में ही भारत के उन अनिक्स्लोर्ड टेरिटरीज में जाने की बात करने लगे थे जो सेबरिटी आज तक मालडीज जाने की वखालत करते रहे थे। तो एक बहुत बड़ा व्यापार का केंद दे था तो वालडीज को इससे बहुत बड़ा नुक्सान भी हो सकता है। तीकि पूरी अर्थ्विवस्था भारत के भरोसे ही चलती है और भारत ने उनको काफी सुरक्षा भी दी हुई है। किसी कानों से, किसी और देश के दवाव में या किसी और देश के इंफ्लूइंस में अगर उन्होंने ऐसा बयान दिया है कि यहां के कमरे बद्वु आले हैं, यहां के कमरे भारत के कमरे ऐसे होते हैं और उन्होंने तमाम इस तरह के बयान दिये थे जो भारत के लिए काफी बहुत बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए लेकिन देखें बड़ी खबर इस वक्त क्या आपको बता रहा है बारतिय विदेश मंत्राले की तरफ से भी देखें साफत और पर सक्त टिपड़ी की गई है और जिस तरीके से मालदीव के मंत्री की तरफ से बयान दिया गया ताला कि अब उन्होंने वो ट्वीट जो है वो जरूर डिलीट कर दिया गया है लेकिन तमाम सेलेब्रिटीज जो है वो प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी की तस्वीरे किस तरीके से रीट्वीट करते हुए नजर आ रहे थे अब यहां पर लगातार जो विवादस्पत बयान दिया गया उसको लेकर भारत की तरफ से भी कड़ी आपत्ती जाहिर की गई है लेकिन एक बार फिर से जो अमिताब जी हमारे वरिष्ट सयोगी बता रहे थे वो यही कि जो अर्थ विवस्ता वहां की है वो पूरी तरह से भारत पर निर्भर रहती है बड़ी तादाद में ऐसे लोग हैं जो वहां पर हर साल हर महीने यात्रा करते हैं और इस बयान के आने के बाद वहां पर नुकसान पहुंचना शुरू हो गया था और इसी लिए मानाया जा रहा है कि यूटर इस बयान से हो सकता है तो बड़ी खबर लगातार आपको बता रहा है और इसी बीच बड़ी खबर आपको बता दे मालदीव की सरकार ने महिला मंतरी के बयान को निजी बताया है मालदीव सरकार ने कहा कि सरकार का ये मत नहीं है ये उनका निजी मत हो सकता है हाला कि आपको ये भी बता दे कि जो पोस्ट किया गया था बाद में उसे डिलीट उनकी तरफ से कर दिया गया है लेकिन अब सरकार ने इस बयान से किनारा कर दिया है तो भारत के कड़े रुक से मालदीव किस तरीके से डरा सबसे बड़ी बात यह है कि पहले मंतरी ने जो ट्वीट किया था उसे वापस ले लिया गया लेकिन भारत के कड़े रुक के बाद ये फैसला लिया गया है कि अपनी ही मंतरी के किलाफ मालदीव जो है बड़ा आक्शन लेगा इतुना इने भारती उचयू की तरफ से भी जो है वो साफतोर पर कहा गया है कि जो भी बयान दिया गया था वो पूरी तरह से गलत है और भारत के बाइकॉट से मालदीव किस तरीके से डरा है कि अपनी मंत्री के खिलाफ कड़ा एक्शन लेने की तैयारी मालदीव की कीज़ा रखी है जो तस्वीरे वहां की थी सामने आई थी उसके बाद जब ये बयान सामने आया तो बकाइदा सोशल मीडिया पर एक हैश्टेक ट्रेंड करने लगा था बॉयकोट मालदीव और इसका बहुत बुरा असर वहां पर देखने को मिला और ये असर ऐसा था कि बड़ी तादाद म लोगों ने वहां पर जाने से इनकार कर दिया ऐसा इसी लिए क्योंकि प्रधान मंत्री नरेंदर मुदिया आपको याद होगा जब उन्होंने ट्वीट किया था उनकी तरफ से तस्वीरे साजह की गई थी तो वहां की खुबसूरती के बारे में बताया गया था लेकिन बात करें तो टूरिजम का एक बहुत बड़ा जो है स्पेस माना जाता है और जादा जो अनकारी के लिए हमारे से होगी नीरज हमारे साथ फोन लाइन पर जो चुक है नीरज भारत की तरह से जो बाइकोट किया गया अब माल्दीव की तरह से कहा ज़ा रहा है कि अब हम प्रधान मंतरी के खिलाब आपत्ती जनक और अपमान जनक शब्दो का इस्तिमाल किया था उसे बाद में ट्वीट किया गया लेकिन भारत की तरफ से इस पूरे मसले को महा के हाई कमिश्णर ने उठाया महा की सरकार से और उसके बास सरकार की तरफ से बयान है कि इस तरह के बयान से मालडिव की सरकार का कोई लेना देना नहीं है नीजी बयान है और उसी बयान के अंत में ये लिखा गया कि ऐसे लोगों के खिलाप जो डेरोगेरी रिमार्क्स देते हैं उनके खिलाब कारवाई करने सब नहीं चुकेगी एक हिदायत कह सकते हैं मंतरी के खिलाब क मंत्री के खिलाप कोई कारवाई होती है कि नहीं ये देखना होगा लेकिन जिस तरह से सोचल मीडिया पर मंत्री के प्रधान मंत्री पर बयानों के खिलाप प्रतिक्रियां सामने आई हैं चाहे फिल्म जगत के लोगों की बात करे या आम लोगों की बात करे या फिर खुद मा मालदीव के सरकार को बैक फूट पे लाने पर मजबूर कर दिया और इसलिए मालदीव के सरकार की तरफ से ये बयान जारी किया गया मीरज इससे पहले हमने ये भी देखा कि नए राजशुपती की तरफ से एक संकेत भी दिया गया बने रहेगा हमारे साथ लेकिन इस पर जानकारी आपसे और भी लेंगे खबर पहले दर्शुपों को लगातार जो वहां से मिल रही है ये बता देते हैं और इसी से जुड़ी ह कोई एक और बड़ी खबर है भारत पर निशाना स्ताधिने की चक्तर में मालदीव अपने ही देश में घिरता हुआ दिखाई दे रहा है मालदीव के पूर्व राश्चुपती मोहमाद नशीद ने अपने ही देश के मंत्री को नसीहत दी है जो पीम मोदी के के लिए एक प्रमुक सहियोगी बताया की गई तो अपने ही बयान के बाद वहाँ पर लोगों ने बहुत सारे सवाल उचा दिया और उसका नतीज़ा ये रहा कि आब इस ट्वीट को डिलीट करना पड़ा है तो प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी पा टिपड़ी की गई जिसके बाद अपने ही देश में मंत्री जो है वो घिरती हुए नहसर आ रही है चाहे विपक्ष के नेता हो या पूर्व राश्चुपती ही क्यों ना हो या आपको मौबन दशी जो पूर्व राश्चुपती रहे हैं माल्दी उसके उनका ये ट्वीट आपको दिखा रहे हैं जिसमें उन्होंने घटिया लैंग्विज यानि कि बोला कि जिस तरीके से मंत्री की तरफ से जो भाश्चा का इस्तमाल किया गया था वो घटिया था माल्दीौ की मंत्री की टिपड़ी पर पलट भार भूने लगा है हिंदी फिल्म अब्यनिता आकशें कुबार ने सोशल मीडिया पर पोश्ट लिखा कि माल्दीौ में भारत में सबसे जाधा परियतक दिखाते हैं अईसे में माल्दीौ की मंत्री को गरिमा का खयाल रखना चाहिए पोरो क्रिकेटर सचिन तंदुलकर ने भी अपनी पच्चासवे जनम दिन की तस्वीर शेयर करते वे लिखा कि हम आती थी देवोभवा का विचार रखते हैं इसके साथी बॉलिवोड अबिनेता जॉन ब्रहम ने भी सोशल मीडिया पर लक्षदीव की तस्वीर शेय और लिखा आती थी देवभवां को यह अक्षय कुमार की हम बाते दिखा रहे हैं इसी तरीके से और भी जुसने स्टार्स थैं उन्होंने अपनी बाते रखी एकशय कुमार के अलावाज ज्यु सचिन तंदुलकर हैं क्रिकेट के भगवान जनको कहा जाता है उन्होंने भी अपनी भावनाय रखिया और दोनोंने कॉमन बाते कई अति थी देवभवा यानि आप दूसरे देश को या दूसरे देश के किसी जगा को इस तरीके से नहीं लिख सकती है जौन अब्रहाम का भी ट्वीट है और इन सभ भारतिये भड़क गए भारतिये नाराज हो गए और माल्दिव को परिशानी इस बास ती थी क्योंकि वह देश पूरी तरीके से यात्रा पर टिका हुआ है वेपार का जरिया जो है बिसनस कार्थिक मस्बूती जो उसको मुलती है वह बहाँ प्रेटकों की पहुंचने की व पहलते हैं यहीं इस तस्वीर जिसमें पी एं मोदी आपको नसर आ रही हैं वो तश्वीर और यहीं वजह है कि जो भारत के बड़े स्टार्स कई लोग ऐसे हैं जो मौल्दिव के अपने टूड को गाइदा कैंसल कर रहे हैं और लक्षुदीब जाने की प्लानिंग कर रहे हैं। लोग मौलदिव की फूब खरी खोटी वहां के लोगों के लोगों को भी सुना रहे और उस जग़ के बारे में भी बूल रहे हैं। टोरिसम पर निर्भार मालदीव को भारत की टाकत का अंदास अभी नहीं है मालदीव के मंत्री अब दुल्ला मौजुम माज़िद ने सोशल मीडिया पर क्या लिखा था अब चली आपको एक ग्राफिक्स के जरीए जरह हम बताने की कोशिश करते हैं तो मालदीव के मंत्री ने क्या कहा है सबसे पहले आप यह समझे मालदीव के परटन को निशाना बनाने के लिए भारत के परटन को शुपकामना यह पहली लाइन आपको बता रहा है कि आखिर कहां से यह विवाद की शुरूआत हुई थी भारत को हमारे बीच परिटन से एक कड़ी टकर मिलेगी ये भी उनकी तरफ से आगे कहा गया था इतना ही नहीं मालदीव के रिजॉट इंफ्रस्ट्रक्चर ही भारत के पूरे इंफ्रस्ट्रक्चर से जादा है यानि कि देखे किस तरीके से डिफ्रेंसियेशन करने की कोशिच यह यहां पर की गई और यही वो पोस्ट है जिसके बाद जबरदस बवाल भी यहां पर मचता हुआ दिखाई दिया था हमने आपको यह भी बताया कि मालदीव के परेटन को निशाना बनाने के लिए भारत के परेटन को शुबकामनाय देता हूँ यह उनकी तरफ से लिखा गया था भारत को हमारे बीच परेटन से कड़ी चकर मिलेगी क्योंकि जिस तरीके से प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के तरफ से जिसकी बहुत खुबसूरत तस्वीरे प्रधान मंतरी ने खुझ साजा की थी यह उनकी प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने लक्षदीब दौरे की तस्वीरे जो है सोशल मीडिया पर शेयर की थी जिसकी लोग खुब वावाई करते को यह भी नजर आए जिसके बाद अब लगातार सोशल मीडिया पर यह ट्रेंड होने लगा और उसके बाद टिप पड़ी करी लेकिन मालदीव की मंतरी अपने ही देश में घिर गए मालदीव की पूर्व राश्चुपती ने इस बयान की कड़े तौर पर निंदा भी कर दी है कई लोगों ने अपनी जो मालदीव की यात्रा है वो रद कर दी है जिसे फिनेंशल तोर पर माना जा रहा है कि वहाँ पर बहुत भारी नुकसान हुआ हवाई, यात्रा, होटेल, बुकिंग को यहाँ पर बकाइदा कैंसल कर दिया गया कई भारतियों की तरफ लेकिन आप ऐसे में समझे कि जब मालदीव की हवाई यात्रा हो, होटेल, बुकिंग हो, वो कैंसल कर दी गई तो ऐसे में बहुत बड़ा नुकसान मालदीव को हुआ और इन सब के बीच में अभीनेता सल्मान खान ने ट्वीट किया है लक्षदीब के सुन्दर, स्वच्छ और आश्चर्य जनक समुद्र तटो पर हमारे माननी प्रधान मंत्री नरेंद्र भाई मोदी को देखना बहुत अच्छा है ये सल्मान खान का ट्वीट आपको देखा रहे और उन्होंने ये भी लिखा कि सबसे अच्छी बात तो ये है कि ये हमारे भारत में है देखे एक तरफ मालदीव की मंत्री की तरफ से किस तरीके से टिपड़ी की गई कि हम जो है टकर देने के लिए तयार है लेकिन दूसरी तरफ सल्मान खान की तरफ से जवाब दिया गया